नमस्कार, न्यूज पीआर में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रीति। राजद का भाजपा का साथ छोड़कर JDU को सरकार बनाने का ऑफर देने के बाद भाजपा के गलियारों में हड़कंप मच गया है। भाजपा के नेता nitish kumar को अब उन 20 महीनों को इशारों ही इशारों में याद दिलवा रहे हैं कि 20 महीनों में आपकी कितनी फजीहत हुई थी। दरअसल उन वो उस 20 महीने में तेजस्वी यादव के साथ मिलकर के JDU ने सरकार बनाई। तेजस्वी यादव उस वक्त डिप्टी सीएम भी बने थे, लेकिन उन 20 महीनों में nitish kumar को इतनी फजीहत झेलनी पड़ी, इतनी परेशानियां झेलनी पड़ी कि आखिरकार मुख्यमंत्री nitish kumar ने अपना मंत्रिमंडल भंग कर दिया और फिर आखिरकार भाजपा के साथ मिलकर के उन्होंने अपनी सरकार बनाई। BJP के प्रवक्ता है मनोज शर्मा, वो बताते हैं कि साल 2015 से ही BJP JDU के साथ खड़ी है, लेकिन उन 20 महीनों में जब बिहार की जनता ने राजद के बेटे को यानी कि तेजस्वी यादव को डिप्टी सीएम बनाया, सत्ता संभालने का मौका दिया कि जनता की सेवा करेंगे, उस वक्त लालू प्रसाद यादव के दोनों बेटे तेजस्वी यादव और तेज प्रताप यादव ने इतना लूट खसोट मचाया, इतने घोटाले हुए कि आखिरकार nitish kumar परेशान हो गए और इसी परेशानी के कारण उन्होंने अपना मंत्रिमंडल भंग कर दिया और आखिरकार राजद का साथ छोड़कर वापस से BJP के साथ मिल गए। आपको बता दें कि 20 महीने में सरकार में मॉल घोटाला, मिट्टी घोटाला, जमीन घोटाला सहित कई घोटाले से धन अर्जित करने के लिए लालू यादव के दोनों युवराज दिन रात मेहनत करने लगे। ये बातें भाजपा के प्रवक्ता मनोज शर्मा ने कही। उन्होंने ये भी बताया कि आखिरकार nitish kumar को साथ छोड़ना पड़ा और भाजपा के साथ आना पड़ा। राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह को अध्ययन करने की जरूरत है। उन्हें ये जानना और समझना चाहिए कि ताली एक हाथ से नहीं बजती है। यदि मुख्यमंत्री nitish kumar ने बिहार के डेवलपमेंट का विजन तैयार किया है तो भाजपा ने उस सपने को साकार किया है जो nitish kumar ने बिहार के लिए देखा। दरअसल ये मामला उठा है जातीय जनगणना को लेकर के, उसमें राजद फ्रंट फुट खेल रही है। जातीय जनगणना के साथ अब मसला विशेष राज्य के दर्जे को लेकर भी है। इससे लगातार राजद JDU पर तंज कस रही है। हालांकि आज की तारीख में राजद के पास 75 विधायक है, कांग्रेस के 19 और लेफ्ट के 16 विधायक है। कुल मिलाकर के 110 विधायक तेजस्वी यादव को समर्थन दे रहे हैं। बिहार में सरकार बनाने के लिए 122 विधायकों का समर्थन की जरूरत है। JDU के पास 45 विधायक है, एक निर्दलीय का भी समर्थन है। ऐसे में JDU और राजद मिल जाते हैं तो कुल 156 विधायकों के समर्थन में सरकार बन सकती है। फिलहाल JDU इस पूरे प्रकरण पर चुप है। उसके संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने राजद को धन्यवाद जरूर कहा, लेकिन बाकी नेता अभी भी चुप्पी साधे हुए हैं।
आपको बता दें कि अगर राजद और JDU एक साथ मिल जाती है तो एक सौ छप्पन सीटें मिल जाएगी, उससे सरकार बदल सकती है। ऐसे में राजद के मन में कहीं ना कहीं कोई प्लानिंग जरूर चल रही है कि फिर से JDU को अपने साथ कर ले। इस पर BJP तिलमिला उठी है और BJP nitish kumar को उस 20 महीने का दौर याद करा रही है कि जब आप राजद के साथ मिले थे उस वक्त आपके साथ कितनी फजीहतें हुई थी। अब ऐसे में देखना दिलचस्प हो जाता है कि JDU जो अभी चुप्पी साधे हुए है इस पूरे प्रकरण पर, ऐसे में अगर राजद की तरफ से और बयानबाजियां होती है तो JDU की तरफ से क्या कुछ जवाब आता है। इस खबर में इतना ही। आप बने रहे NEWS PR के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।